नमस्कार, मैं शिखा सिंह, आप सभी का JANHit AWaz में स्वागत है। आप सभी को पता होगा कि उत्तर प्रदेश में अतीक अहमद और अशरफ की गोली मारकर हत्या कर दी गई है। उस पर तीन आरोपी बताए जा रहे हैं, तीनों हिंदू बताए जा रहे हैं और तीनों की उम्र जो है तीस के अंदर है, यानी कि किसी की अट्ठारह साल है, किसी की बाईस साल और किसी की बीस साल। तीनों तीनों को अपराधी बताया जा रहा है। हालांकि इससे पहले एक पे तो पंद्रह मुकदमे हैं, कोई जेल जा चुका है, किसी पे लड़की ने थप्पड़ मारने के इल्ज़ाम में उस, वो जेल जा चुका है। ये तीनों अपराधी हिंदू हैं और ओबीसी, एक तो ब्राह्मण है और दो ओबीसी से आते हैं। की उम्र बहुत कम बताई जा रही है और लोग इस पे तरह-तरह के सवाल उठा रहे हैं। वहीं पे बीजेपी कार्यकर्ता बहुत खुश होते हुए नजर आ रहे हैं, क्योंकि जब उन्होंने गोली मारा तो उन्होंने जय श्री राम के नारे लगाए और बीजेपी के कार्यकर्ता हैं वो बहुत खुश हो रहे हैं। और जब ये वारदात हुई उसके तुरंत बाद ही अखिलेश यादव का ट्वीट आया और उस पर तमाम लोग जो है रिएक्ट कर रहे हैं, कोई लोग उनके पक्ष में और कोई लोग विपक्ष में उनके खिलाफ बोल रहे हैं। तो मैं आपको उनके ट्वीट पे जो रिप्लाई आया है, मैं पहले तो ट्वीट पढ़ के सुनाती हूँ और उसके बाद उसके रिप्लाई भी सुनाती हूँ कि कितने लोग उस पर रिएक्ट कर रहे हैं। रात में ग्यारह बज के उन्नीस मिनट में उनका ट्वीट आया था, उस पर लिखा था, उत्तर प्रदेश में अपराध की पराकाष्ठा हो गई है और अपराधियों के हौसले बुलंद हो गए हैं। जब पुलिस के सुरक्षा घेरे के बीच सरेआम गोलीबारी करके किसी की हत्या की जा सकती है तो आम जनता की सुरक्षा का क्या? इसे जनता के बीच भय का वातावरण बन रहा है। ऐसा लगता है कुछ लोग जानबूझकर ऐसा वातावरण बना रहे हैं। उस पर अनुपम कुमार सिंह ने रिप्लाई किया है अखिलेश यादव के ट्वीट पे। उन्होंने कहा है, चौवालीस वर्षों से अतीक अहमद और उसका पूरा परिवार जब प्रयाग प्रयागराज पर कहर बरपा रहा था तब तुम कहाँ थे टोटी चोर। जब अतीक अहमद के भय से ग्यारह जजों ने उसका आ, उसका मामला तक सुनने से इनकार कर दिया तब तुम कहाँ थे टीपू। उमेश पाल की हत्या के बाद तुमने इतना सुनाया कि योगी जी ने ईगो पर ले लिया, अब भुगतो। इस तरह के रिप्लाई लोग दे रहे हैं। वहीं पे महुआ मोइत्रा हैं तृणमूल सांसद, उन्होंने भी ट्वीट किया है। उन्होंने कहा है कि भाजपा ने भारत को माफिया गणराज्य बना दिया है, मैं इसे यहाँ कहूँगी, मैं इसे विदेश में कहूँगी, मैं इसे हर जगह कहूँगी, क्योंकि यह सच है। पुलिस कर्मियों और कैमरों के सामने हिरासत में दो लोगों की गोली मारकर हत्या, यह कानून के शासन की मौत है। इस तरीके का लगातार जो है सांसद जो है ट्वीट कर रहे हैं। वहीं पे ममता बनर्जी जो बंगाल की सीएम हैं, उन्होंने भी इस पे ट्वीट किया है कि मैं उत्तर प्रदेश में खुली अराजकता और कानून व्यवस्था के कानून व्यवस्था के पूरी तरह चरमरा जाने से स्तब्ध हूँ। यह शर्मनाक है कि अपराधी अब पुलिस और मीडिया की मौजूदगी से बेफिक्र होकर कानून अपने हाथ में ले रहे हैं। इस तरह के गैरकानूनी कृत्यों का हमारे संवैधानिक लो, लोकतंत्र में कोई स्थान नहीं है।
लोग कई तरह के सवाल उठा रहे हैं कि सबसे पहली बात तो कुछ लोगों ने कहा है कि वो पूरी तरीके से, कुछ लोगों ने ऐसा कहा है कि सिद्धू मूसेवाला की जिस गन से हत्या हुई थी, ऑटोमेटिक गन, उसी तरीके का गन का इस्तेमाल किया गया है। यह गन बहुत बहुत महंगा है और इसको खरीदना कोई आम झुग्गी झोपड़ी वाले के बस की बात नहीं है। इसके पीछे कोई ना कोई है, क्योंकि ये जो हैं तीनों लड़के, ये तीनों बहुत ही गरीब परिवार से आते हैं और इन्होंने ऑटोमेटिक गन कहाँ से खरीदा, तो कुछ लोगों ने इस पे सवाल उठाया है। वहीं पे उत्तर प्रदेश के सपा नेता हैं गोपाल यादव, उन्होंने भी ट्वीट किया है कि कोई आश्चर्य नहीं कि अतीक के शेष बेटे भी मारे जाएं। उत्तर प्रदेश स्थित प्रयागराज में अतीक अहमद और अशरफ अहमद की हत्या के बाद सपा नेता राम गोपाल यादव ने ट्वीट कर कहा, मुख्यमंत्री जी का फरमान मिट्टी में मिला देंगे। अतीक अहमद की सुप्रीम कोर्ट में याचिका, पुलिस अभिरक्षा में हत्या की आशंका के चलते सुरक्षा की मांग, नो रिफिल, फिर फेक एनकाउंटर और पुलिस के घेरे में सुनियोजित हत्याएं तो होनी ही है। कोई आश्चर्य नहीं है कि अतीक के शेष बेटे भी मारे जाएंगे। इस तरीके से तमाम लोग ट्वीट कर रहे हैं, कानून व्यवस्था पे लगातार सवाल उठा रहे हैं। और वहीं पे असदुद्दीन ओवैसी हैं, सब लोग सब लोग उनको जानते हैं, उन्होंने भी कहा है अतीक और उनके भाई पुलिस की हिरासत में थे, उन पर हथकड़ियां लगी हुई थीं, जय श्री राम के नारे भी लगाए गए। दोनों की हत्या योगी के कानून व्यवस्था की नाकामी है। एनकाउंटर राज का जश्न मनाने वाले भी इस हत्या के जिम्मेदार हैं। तो इस तरीके का लगातार ट्वीट आ रहा है। और वहीं पे आपको मैं जो कुछ लो, और लोगों का ट्वीट है, अखिलेश यादव के ट्वीट के बाद किया था, विकास सिंह है जिन्होंने लिखा है, जो पूछ रहे हैं पुलिस सुरक्षा, पुलिस सुरक्षा में अतीक अशरफ की कैसे हत्या हो गई, तो सुनो, जैसे पुलिस सुरक्षा में उमेश पाल और दोनों गनर की हत्या हुई थी, वैसे ही इन दोनों की हत्या हो गई है। आलोक चीकू लिखते हैं, अतीक अहमद और उसके भाई अशरफ अहमद हत्याकांड को लेकर एक अहम जानकारी सामने आई है। इसी पिस्टल से सिंगर सिद्धू मूसेवाला की हत्या हुई थी। इस पिस्टल की कीमत करीब पाँच लाख रुपए होती है और यह पूरी तरह से ऑटोमेटिक है। यह जांच का विषय है कि झुग्गी झोपड़ी में रहने वाले के पास पाँच लाख का पिस्टल कहां से आया। एक सवाल तो लगातार उठते हुए नजर आ रहा है कि तीन जो बच्चे जो बहुत कम उम्र के हैं, जिनकी उम्र पच्चीस से ज़्यादा नहीं है, पच्चीस के अंदर ही सारे सारे की उम्र है, उनके पास पंद्रह लाख की गन आना, ये बहुत बड़ी बात है खुद में कि एक तो गरीब परिवार से आता है और इतने कम उम्र का है, उसको किसी ने उकसाया है या फिर लोग इस तरीके का सवाल उठा रहे हैं कि हो सकता है इसके पीछे कोई नेता हो या कोई बड़ा कोई नाम हो, नामचीन नाम हो, तो इसके पीछे पे लोग बार-बार लगातार ट्वीट कर रहे हैं कि इस, इस पे ये जांच का विषय है और इस पे जांच होनी चाहिए। आप लोगों की इस पूरी खबर पे क्या राय है कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिएगा। धन्यवाद।